फटाक 30 सेकंड में हर खबर डाउनलोड कीजिए Tak App.
नमस्कार, मैं हूं भुवनेश सेंगर और जुड़ चुके हैं आप MP Tak के साथ। मध्य प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर की अब डरावनी तस्वीर सामने आने लगी है। जी हां, जो आंकड़े सामने आ रहे हैं वो यकीनन डरावने हैं, वो यकीनन चेता रहे हैं कि तीसरी लहर ने दस्तक दे चुकी है। बीते 24 घंटे में मध्य प्रदेश में 1320 एक्टिव केसेस मिले हैं, जबकि ठीक होने वालों की तादाद लगभग 161 है। यानी इस आंकड़ों में हम देखें, आंकड़ों के लिहाज से, तो हर एक घंटे में मध्य प्रदेश में 55 पॉजिटिव केस कोरोना के मिले हैं, जबकि ठीक होने वालों की तादाद महज सात है। इंदौर और भोपाल के बाद अब दो नए कोरोना के एपिसेंटर के तौर पर सामने आए हैं, जबलपुर और ग्वालियर। अगर हम बात करें जबलपुर की, तो बीते 24 घंटे में जबलपुर में बानवे और ग्वालियर में बीते 24 घंटे में 142 पॉजिटिव केस आए हैं, जबकि इंदौर, जो कि कोरोना, जहां पर कोरोना का एक विस्फोट हुआ है, यहां बीते 24 घंटे में इंदौर में पाँच सौ चौरासी और भोपाल में 246 लोग पॉजिटिव मिले हैं। इसी के साथ ही मध्य प्रदेश में केसेस की तादाद बढ़कर लगभग साढ़े तीन हज़ार के आंकड़े को पार कर चुकी है। ये रफ्तार इतनी ज़्यादा है, इस लिहाज से आप सोच सकते हैं कि एक जनवरी को, यानी साल की शुरुआत हुई थी, एक जनवरी को मध्य प्रदेश में कोरोना के, के एक सौ अड़सठ केस थे, सिर्फ एक सौ अड़सठ, जो प्रतिदिन मिलने की तादाद कह रहा हूं, प्रतिदिन, और जो कि 6 जनवरी को 1320 हो चुके हैं। कोरोना उन जिलों को भी अपनी जद में लेने लगा है जहां अभी तक कोरोना के केस नहीं मिले थे। इस लिहाज से जो आंकड़े हैं उसके मुताबिक मध्य प्रदेश के छप्पन में से बयालीस जिलों में कोरोना फैल चुका है। ग्वालियर में भी बढ़ रहा है, जबलपुर में बढ़ रहा है। इसके अलावा बयालीस जिले ऐसे हैं, एक्टिव केस अब ज़्यादा हैं, ठीक होने वाले केसेस कम हैं, जबकि आंकड़ों के मुताबिक अब तक सत्रह दिन में छः मौतें हो चुकी हैं कोरोना की वजह से। तो इन तब ये सारे आंकड़े न केवल डरा रहे हैं बल्कि चिंता में डाल रहे हैं, साथ ही ये बता रहे हैं कि मध्य प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर का आगाज़ हो चुका है। हालांकि अभी तक लॉकडाउन मध्य प्रदेश में नहीं लगा है। पाबंदियों की घोषणा कुछ हद तक शिवराज सिंह सरकार ने की है, जिसमें कि शादी ब्याह में अब ढाई सौ की सीमा है और भी कुछ पाबंदियां लगाई गई हैं। लेकिन अब सवाल ये उठने लगा है कि अगर इसी तरह से केसेस बढ़े तो क्या मध्य प्रदेश धीरे-धीरे लॉकडाउन की तरफ बढ़ेगा? तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए MP Tak के साथ।